हे दोस्तों, SreeparnaSree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप लोगों के लिए मैं बता ही दिया था, गुड न्यूज़ है कि इस नंबर पे आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हो। लेकिन दोस्तों ये जो नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ पे अगर आप कॉल बुक करते हो तो आपको कुछ पैसे देना पड़ेगा, क्योंकि ये फ्री कंसल्टेशन नहीं है, ठीक है। और अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं आपका प्रॉब्लम जो है वो उतना गंभीर नहीं है, छोटा मोटा प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट कर देना। मैं हर किसी का कमेंट देखती हूँ, उसके आधार पर मैं वीडियो भी बना देती हूँ अगर पॉसिबल होता है तो। और जो भी मेरे वीडियो में मैं बताती हूँ वो चीज़ अगर आप फॉलो करोगे तो आपको रिजल्ट वैसे भी मिलेगा। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा गंभीर है और आपको लगता है नहीं डायरेक्ट कंसल्टेशन आपको बुक करना चाहिए, तो आप मुझे इस नंबर पे जो है ना व्हाट्सअप कर देना। यहाँ पे आपको प्रोसेस बता दिया जाएगा और फिर आप मुझसे जो है ना डायरेक्ट बात कर सकते हो। लेकिन फिर से मैं बता रही हूँ, अगर छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो आपको पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप कमेंट कर देना, ठीक है। फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो अगर आप ये चाहते हो कि पार्टनर आपके बिना रह ही ना पाए तो आपको क्या करना पड़ेगा? वैसे तो दोस्तों बहुत आसान है, लेकिन अगर आप नहीं जानोगे तो बहुत हार्ड लगेगा कि ऐसा हम क्या कर सकते हैं जिससे कि पार्टनर हमारे बिना रह ही ना पाए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बस पाँच ही काम बताऊंगी, ध्यान से पूरा वीडियो वॉच कर लीजिए और जो भी काम मैं बताती हूँ ध्यान से उसको अच्छे से पहले सुनना, समझना, फिर उसको अप्लाई करना, ठीक है। ऐसा नहीं कि वीडियो देख के चले गए और आप सोचे कि ऐसा हो जाएगा, तो नहीं होता है, मैजिक नहीं है ना, तो आपको अप्लाई करना पड़ता है। तो इसको अच्छे से सुन के समझ के अप्लाई करना, ज़रूर आपको आपके मन चाहे रिजल्ट मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो पांच काम मैं आज बताऊंगी बहुत ही इजी है, लेकिन बहुत ही समझने वाली काम है। तो पहले काम में आ जाते हैं कि ऐसा क्या करें पार्टनर हमारे बिना रह ही ना पाए। तो फर्स्ट काम क्या हो सकता है? देखो फर्स्ट काम ये है, पार्टनर को कभी भी बुरा फील मत कराओ। अगर आप पार्टनर को बुरा फील करवाते हो, आप उनसे झगड़ा करते हो, लड़ाई करते हो, तो पार्टनर आपसे दूर ही रहना चाहेंगे, तो पार्टनर आपके पास रहना चाहेंगे ही नहीं, ठीक है। तो उनको कभी भी बुरा फील मत करवाओ। अब बुरा फील करवाना और झगड़ा लड़ाई ये सब कुछ ना करना, इसका मतलब ये नहीं कि आप पार्टनर के हर बात मानते चले जाओ। बहुत लोग ऐसे सोचते हैं, ये गलत सोचते हैं डेफिनेटली। अगर हम जो है ना पार्टनर के साथ थोड़ा सा भी मिसबिहेव करें तो वो हमसे दूर चले जाएंगे या फिर ऐसा कुछ, तो ऐसा नहीं होता है। बुरा फील करवाना और थोड़ा सा भी गुस्सा वगैरह में थोड़ा सा फ़र्क होता है। अब बुरा फील करवाना मतलब है कि आप उनको अपमान कर रहे हो, उसको बुरा फील हो रहा है आपके साथ बात करते टाइम, या फिर वो जब आपसे बात कर रहे हैं आप उनके हर बात को काट रहे हो, आप उनको नीचा दिखा रहे हो, तो इसी तरह से लोग पार्टनर को बुरा फील करवाते हैं। और अगर आप पार्टनर को बुरा फील करवाओगे फिर आप उनके लिए कुछ भी करो वो आपके साथ उतना सहज नहीं हो पाएगा और उतना आपके साथ जो है ना रहने के लिए उतावले भी नहीं होगा। तो आपका फास्ट काम ये है, जब आप पार्टनर के साथ बात कर रहे हो या फिर आप जब पार्टनर के साथ हो, आप उनके साथ रह रहे हो, तो ऐसी कुछ भी बातें मत करना जो उनके दिल को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचाए। उनकी कोई भी कमी हो उसको लेके मत बोलना, कुछ भी ऐसा ना करना जिससे कि वो बहुत ज़्यादा दुखी हो जाए, ठीक है। हमेशा कोशिश करना उसको अच्छा फील करवाने का, वो आपके साथ रहते हुए थोड़ा सा हंसी खुशी रहे, वो थोड़ा सा आपके साथ रहते हुए जो है ना खुश मिजाज रहे, वो आपके साथ रहते हुए अच्छा फील करे। अगर ऐसा करोगे तो इस चीज़ का लत लग जाता है, फिर जब पार्टनर आपसे दूर होंगे तो वही सारी चीज़ें उनको याद आएगा और वो हमेशा चाहेंगे कि आपके साथ होने के लिए। तो ये बहुत जो अच्छी पॉइंट है कि आप पार्टनर को हमेशा अच्छा फील करवाने की कोशिश करो, तब पार्टनर हमेशा आपके साथ रहना चाहेंगे। अब दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरा जो पॉइंट है ये और भी ज़्यादा ईजी है, लेकिन करने में थोड़ा सा कठिन है। ये है दोस्तों, आप पार्टनर की हर बात में जो है ना हाँ नहीं करना। अब देखो, ऐसा नहीं कि आप हर बात में ना ही करते रहे हो, तो अगर आप हर बात में ना ही करोगे तो फिर रिलेशनशिप चलेगा ही नहीं, और अगर आप हर बात में हाँ करोगे तो पार्टनर कभी भी आपको मिस नहीं करेगा। तो पार्टनर को अगर आप ऐसा चाहते हो कि वो आपको मिस करे और वो आपको जो है ना आपके बिना रह ही ना पाए, आपके लिए क्रेजी क्रेजीनेस फील करे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसकी कुछ कुछ बातों में ना भी करना पड़ेगा। मान लो वो बोलते हैं कि चलो कल मिलते हैं, तो आप बोलना नहीं कल नहीं पॉसिबल है, हम दो दिन बाद मिलते हैं। तो इससे क्या होगा, उनको अभी मिलने का प्यास है ना, तो वो प्यास थोड़ा और बढ़ जाएगा। मान लो आपको पानी का प्यास लगा है और आपको पानी पीना है, आपको रिक्वायरमेंट है पानी का, और आपको एकदम दो लीटर पानी दिया जाए ठंडा ठंडा, तो तुरंत ही आपका प्यास बुझ जाएगा ना। और अगर आपको बोला जाए कि नहीं अभी नहीं मिल सकता है पानी, अभी आपको दो घंटे इंतज़ार करना पड़ेगा फिर मिलेगा, तो आपका प्यास और कितना ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस तरह से अगर आप चाहते हो कि पार्टनर आपको हमेशा याद करे, आपके बिना रह ही ना पाए, तो उसका जो प्यास है ना उसको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। उसको बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा जो तरीका है ये है, उसके हर बात में हाँ मत करना। कुछ कुछ बातों को आप अनसुना कर देना है, फिर कुछ कुछ बातों में आप ना कर देना, तो इससे भी उनका जो चाहत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब चलिए थर्ड नंबर पॉइंट में आ जाते हैं। ऐसा क्या कर सकते हो जिससे कि पार्टनर हमेशा आपको याद करें, आपके बिना रह ही ना पाए। तो तीन नंबर पॉइंट ये है दोस्तों, जब आप अपने पार्टनर के साथ बात कर रहे हो तब हमेशा कोशिश करना आप आगे चल के आप फ़ोन कट कर देना या फिर आगे बाय बोल देना। मान लो आप फ़ोन पे बात कर रहे हो और आपको अभी रखना है, अभी बातें ख़त्म ही होने वाला है, वो बोलेगी या फिर वो बोलेगा, ये लड़का लड़की दोनों के लिए समान इंपॉर्टेंट है।
सामने वाला बोलेंगे कि ठीक है चलो रखते हैं बाय, उससे पहले आप बोल दो कि ओके अभी बाय, ठीक है अभी ना मेरा मम्मी आ गया, या फिर थोड़ी देर बात करते हैं, या फिर अभी बाय। मतलब रखने का जो बात वो आप फर्स्ट करो, उसको करने मत दो। और वो बोलते हैं चलो और एक घंटा बात करते हैं, तो आप बोलना कि नहीं अभी नहीं पॉसिबल है, अभी मेरा दूसरा कॉल आ रहा है, मैं बाद में देखता हूँ। थोड़ा सा उसको अनसेटिस्फाइड रखो। अगर आप हमेशा उसको सेटिस्फाइड कर दोगे, अगर आप हमेशा तब तक इंतज़ार करोगे जब तक वो ना बोलते हैं कि चलो बाय रखते हैं फ़ोन, या फिर okay bye tata good night, ये सब उसके बोलने के लिए आप इंतज़ार करते रहते हो, या फिर आपको ज़ोर से नींद आ रही है फिर भी आप बोलने से डरते हो, हिचकिचाते हो कि वो पता नहीं क्या सोचेंगे, तो आप जाने अनजाने अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। तो ये चीज़ आपको नेक्स्ट टाइम नहीं करना है। जब भी आप बात कर रहे हो, जब भी आप मैसेज कर रहे हो, गुड नाइट फर्स्ट में बोलो, बाय फर्स्ट में बोलो, फर्स्ट में कॉल कट करो, ठीक है। ये चीज़ उसको करने मत दो, ये आपका ड्यूटी है। ऐसा सोचना कि पहले फ़ोन रखना या फिर उसको अनसेटिस्फाइड रखना ये मेरा ड्यूटी है, ऐसा सोचो। देखो पार्टनर आपके बिना रह ही नहीं पाएगा, क्योंकि वो आपसे कभी भी सेटिस्फाइड नहीं हो पाएगी। और जब उसके अंदर वो डिससेटिस्फेक्शन बचा रहेगा, वो हमेशा चाहेंगे कि आपके साथ और ज़्यादा बात करने के लिए, वो हमेशा चाहेंगे आपसे कब मिला जाए, क्योंकि वो चीज़ उसका जो है ना पूरा नहीं होगा कभी। ये बहुत ही डीप साइकोलॉजिकल एक ट्रिक है, इसको ज़रूर इस्तेमाल करना, आपको रिजल्ट एकदम सामने से दिखेगा, ठीक है। चलो चार नंबर पॉइंट में आ जाते कि ऐसा आप क्या कर सकते हो जिससे कि पार्टनर आपके बिना रह नहीं पाएगा। तो चार नंबर जो पॉइंट है ये है दोस्तों, उसको कभी-कभी सरप्राइज गिफ्ट दिया करो। अब देखो गिफ्ट से खुश नहीं होता है ऐसा इंसान तो आपको कहीं नहीं मिलेगा, वो बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, सबको गिफ्ट पसंद होता है, ठीक है। और अगर आप अपने पार्टनर को सरप्राइज गिफ्ट देते हो कभी-कभी बिना मौके के, कभी-कभी मौके पे, तो पार्टनर बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड रहते हैं, खुश रहते हैं, बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं। और इससे क्या होता है, वो आपसे जब भी दूर रहेंगे ना तो ये सारे बातें उसको याद आएगा कि वो मुझे ये प्यारा सा तोहफा दिया था, या फिर वो मुझे इतना सरप्राइज़ किया था, सरप्राइज़ गिफ्ट दिया था। इस तरह की बहुत सी यादें उसके दिमाग में घूमता रहेगा और उसका मन हमेशा करेगा कि वो आपके साथ बात करे, या फिर उसका मन करेगा कि वो आपके साथ मिले। तो कुल मिला के बाद यही हुआ कि वो आपके बिना रह नहीं पाएगा। आपके साथ जुड़ा हुआ ये जो तोहफे, ये जो सरप्राइज गिफ्ट का प्यारी प्यारी यादें हैं ना, यही उसको सही नहीं रहने देगा आपके बिना। तो ये बहुत ज़्यादा असरदार एक ट्रिक है, इसको भी ज़रूर आप अप्लाई करना। अब चलो पाँच नंबर पॉइंट में आ जाता है, लास्ट काम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट काम है कि ऐसा आप क्या कर सकते हो जिससे कि पार्टनर आपके बिना रह नहीं पाएगा, कहीं पर भी रहेगा, बस आपके ख्याल ही उनके दिमाग में चलेगा, हमेशा वो आपको जो है ना मिस करेगा। तो ये पाँच नंबर जो पॉइंट है दोस्तों, ये है उसके मन में खोने का डर पैदा कर दो। उसके मन में कभी ये सेटिस्फेक्शन नहीं होनी चाहिए कि आप उनके लिए एकदम हो गए हो। हमेशा उसके मन में थोड़ा सा जो है ना खोने का डर लगा रहना चाहिए। अगर उसके मन में थोड़ा सा आपको खोने का डर होगा ना तो डेफिनेटली वो आपको मिस करेगा, आपके बिना रह नहीं पाएगा। अब आप बोलोगे कि खोने का डर कैसे पैदा किया जाए, तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस बना के रखे हैं, जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो ज़रूर जाके देख लेना या फिर आप सर्च करना यूट्यूब में खोने का डर SreeparnaSree करके, तो मेरे वीडियोस आपको दिखने को मिलेगा और वो वीडियोस आप ज़रूर वॉच कर लेना और पार्टनर के मन में जो है ना खोने का डर पैदा कर देना और बाकी का चार पॉइंट आप फॉलो करना, फिर आप लिख के ले लो, आपके पार्टनर आपके बिना रह नहीं पाएगा।